स्वागत है दोस्तों आप सभी को टिकिराच यूट्यूब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने MI6X या फिर इसी भी Redmi phone पे network जो आपका काम नहीं कर रहा है network का जो आपका problem आता है उसे आप कैसे solve कर सकते इस वीडियो में मैं आपको ब रहा है या फिर आपका जो आपका network है वो बिल्कुल शोई नहीं कर रहा है तो यह सारे problem network का problem का आप कैसे solve कर सकते इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वीडियो के साथ बने रही है साथी साथ दोस्तों चैनल को subscribe करके bell icon भी दबा देना और यह आप online पैसे कमाना चाहते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन आप चेक आउट कर सकते हैं चली बिना देर की हुए शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले तो आपको अपने mobile के settings पर जाना है उसके बाद में दोस्तों यहां पर आपको more पर जाना है more पर जाने के बाद में दोस्तों Redmi phone पर एक यह बहुत में जो SIM पर आपको network नहीं मिल रहा है या फिर network का problem आ रहा है उस SIM को आप select कर लिजेगा और यहां पर दोस्तों आपको preferred network type पर जाना है अभी आपको ध्यान रखना है कि यह आपका mobile volte है LTE है volte support करता है तो आपको prefer volte पर करना है ठीक है जाहर सी बात है volte support करता है तो आपको यह यहां पर prefer LTE show करेगा ही करेगा ठीक है वरना यह दिए आपको यहां पर काम नहीं कर रहा है तो आप prefer 3G पर क्लिक करके भी आप network check कर सकते हो एक बार ठीक है उसके बाद में दोस्तों बेक आके यहां पर आपका यह mobile volte है तब आप यहां पर जो है आपने 3G select किया है तो volte को आ आप own कर सकती हो off रख सकती हो ठीक है चेक करने के लिए उसके बाद में दोस्तों यहां पर mobile network पर यह दिया हम चले जाते है तो automatically select the network इसे आपको यह automatic आपको रखना है ठीक है इसे आपको automatic रखना है उसके बाद में अभी हम चलते है network setting की वर यहां पर more पर आपको जाना है settings पर आने के बाद में network setting reset पर आपको जाना है अभी दोस्तों यहां पर क्या होगा Wi-Fi mobile data आपका यहां पर Bluetooth और यह SIM सारा आपका reset हो जाएगा ठीक है अभी क्या होता है कि कभी-कभी हमारा network वगेरा में हम जो है छेडखानी कर लेते settings वगेरा में या फिर गलती से settings वगेरा ज उसी में by default बेट जाए उसके लिए आपको सबसे नीचे reset setting पर क्लिक करना है और यहां पर आपको अपना password है तो भर देना है उसके बाद में next पर क्लिक करना है अभी दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो कि reset all network setting you can turn to this action तो आपको यहां पर simply ok क्लिक करना है ठीक है जैसे आपका network जो है वो completely reset हो जाएगा तो यह करने के बाद में दोस्तों आप अपना mobile के एक बार switch on से switch off करके switch on कर लिजेगा restart कर लिजेगा उसके बाद में आपका जितना भी network का problem है वो solve हो जाएगा ठीक है एक बार आप settings में जाके अपना about phone पे जाके system update में जाके system check भी कर हो रहा है तो कभी-कभी motherboard में या फिर SIM slot में हमारे inbult motherboard में problem होने के वह जिसी भी होता है ठीक है तो यह था problem का solution उमीद करता हूं वीडियो पसंदार को थैंक्स वाचिंग